क्वेश्चन नंबर एक, दो संख्याओं का योगफल कितना है? देखिए, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, दस हजार लाख, दस लाख, यानी छिहत्तर लाख चौवन हजार तीन सौ सत्ताईस है। यदि इनमें एक संख्या छब्बीस लाख चौवन हजार तीन सौ बासठ हो तो दूसरी संख्या क्या होगी? तो देखिए क्वेश्चन नंबर एक में दो संख्याओं का योगफल दिया हुआ है और एक संख्या दिया हुआ है, तो दूसरी संख्या निकालना है। तो हम लिखेंगे पहले, माना कि दूसरी संख्या x है, ठीक है। क्या मान लेंगे हम कि दूसरी संख्या कितना है, x है। अब देखिए हम लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का योगफल कितना है, तो हम लिख लेंगे यहाँ पे दो संख्याओं का योगफल है छिहत्तर लाख चौवन हजार तीन सौ सत्ताईस। अब देखिए दो संख्याओं का योगफल इतना है तो हम बराबर करके इसको लिख लेंगे। पहली संख्या है कितना है, देखिए छब्बीस लाख चौवन हजार तीन सौ बासठ। पहली संख्या इतना है, हम दूसरी संख्या को x माने हैं तो प्लस x। अब देखिए ये पहली संख्या दिया हुआ है, दूसरी संख्या को हम x माने क्योंकि दूसरी संख्या निकालना है तो हम x मान लेंगे, यानी छब्बीस लाख चौवन हजार तीन सौ बासठ प्लस एक्स बराबर कितना हो गया, छिहत्तर लाख चौवन हजार तीन सौ सत्ताईस, यानी दो संख्याओं का योगफल है इतना। तो हम जो पहली संख्या दिया हुआ उसमें x जोड़ करके बराबर में इतना लिख लेंगे, दो संख्याओं का योगफल है। अब देखिए दूसरी संख्या निकालना है, यानी यहाँ पे कितना आएगा, तो हम किस तरह निकालेंगे देखिए, तो x बराबर कितना हो जाएगा, देख छिहत्तर लाख चौवन हजार तीन सौ सत्ताईस में से इसको घटा देंगे छब्बीस लाख चौवन हजार तीन सौ बासठ, यानी दूसरी संख्या को हम x माने हैं तो x बराबर कितना हो जाएगा, छब्बीस लाख चौवन हजार तीन सौ बासठ बराबर के देखिए ये दायां तरफ है और इधर है बायां तरफ, बराबर, तो बराबर के इधर हुआ दायां हाथ तरफ और इधर हुआ बायां हाथ तरफ, तो छब्बीस लाख चौवन हजार तीन सौ बासठ बायां तरफ है, उसको दायां तरफ भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, क्योंकि इधर प्लस में है, देखिए आगे कुछ नहीं तो ये प्लस में है, जोड़ में है ये, तो बायां से दायां तरफ आके क्या हो जाएगा माइनस में, यानी x को हम बायां तरफ ही रहने देंगे, बस इसको दायां तरफ भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा, यानी दो दोनों संख्याओं का योगफल जितना है उससे हम घटा देंगे तो दूसरी संख्या निकल जाएगा। तो देखिए लिखेंगे अतः x बराबर, अब इसको हम घटा देते हैं तो देखिए सात में से दो गया पांच, बारह में से छह गया छह, ये हो गया देखिए दो, बारह में से तीन गया नौ, अब ये कितना हो गया? तीन, तेरह में से चार गया नौ, ये हो गया चार, चौदह में से पांच गया तो नौ हो जाएगा। फिर ये देखिए कितना हो गया, ये पंद्रह, पंद्रह में से छह गया नौ, और ये हो गया छह, छह में से दो गया चार, यानी x बराबर आ जाएगा उनचास लाख निन्यानवे हजार नौ सौ पैंसठ। ठीक है, यानी देखिए छब्बीस लाख चौवन हजार तीन सौ बासठ प्लस उनचास लाख निन्यानवे हजार नौ सौ पैंसठ करेंगे तो इतना आएगा, दोनों को जोड़ करके। तो ये दूसरी संख्या हमने माना था, दूसरी संख्या, तो हम लिख देंगे अतः दूसरी संख्या बराबर उनचास लाख निन्यानवे हजार नौ सौ पैंसठ। तो इस तरह हम प्रश्न वन को हल कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा, दो संख्याओं का अंतर एक लाख बासठ हजार चार सौ बत्तीस है, यदि छोटी संख्या चार लाख बावन हजार तीन सौ सत्ताईस हो तो बड़ी संख्या ज्ञात करें। तो क्वेश्चन नंबर दो में हम लिखेंगे माना कि बड़ी संख्या x है, जो पूछ रहा है उसको हम x मान लेंगे। ठीक है, अब कह रहा है देखिए प्रश्न से, तो हम यहां पे लिखेंगे प्रश्न से दो संख्याओं का अंतर, तो दो संख्याओं का अंतर कितना है एक लाख, तो यहां पे हम लिखते हैं एक लाख बासठ हजार चार सौ बत्तीस। ठीक है, दो संख्याओं का अंतर है इतना, तो हम बराबर करके इसको लिख लेंगे एक लाख बासठ हजार चार सौ बत्तीस। यदि छोटी संख्या, तो छोटी संख्या है यानी बड़ी संख्या x है, तो पहले बड़ी संख्या लिखाएगा, अंतर मतलब घटाना होता है, तो हम x को यहाँ पे लिखते हैं, x में से कितना घटेगा, तो बड़ी संख्या x मान लिया है क्योंकि बड़ी संख्या पूछ रहा है, तो x माइनस छोटी संख्या देखिए कितना दिया हुआ है चार लाख बावन हजार तीन सौ सत्ताईस, चार लाख बावन हजार तीन सौ सत्ताईस, यानी x माइनस चार लाख बावन हजार तीन सौ सत्ताईस बराबर हो गया एक लाख बासठ हजार चार सौ बत्तीस। यानी क्वेश्चन से कह रहा था कि दो संख्याओं का अंतर, अंतर मतलब होता है घटाव, दो संख्याओं का अंतर कितना है एक लाख बासठ हजार चार सौ बत्तीस। बड़ी संख्या पूछ रहा है हमसे, छोटी संख्या दिया हुआ है तो बड़ी संख्या को हम x मान लेंगे और छोटी संख्या यानी तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटेगा तभी आएगा देखिए इतना अंतर, क्योंकि प्रश्न से यही कह रहा है। तो अब हम x का मान निकाल देंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे x बराबर, अब देखिए x बराबर के किधर है, बायां तरफ है, बायां हाथ तरफ, तो उस, उसको हम बायां तरफ ही रहने देंगे, और दायां हाथ तरफ कौन है, ये है, तो इसको हम लिख लेते हैं यहाँ पे पहले।
ठीक है, ये दायां हाथ तरफ है, देखिए बराबर के दायां तरफ। अब हम इसको भी दायां तरफ कर लेंगे तो x बराबर निकल जाएगा। तो देखिए ये माइनस में है, चार लाख बावन हजार तीन सौ सत्ताईस क्या है माइनस में, तो इधर आके क्या हो जाएगा प्लस में हो जाएगा। बायां से दायां तरफ आके देखिए बराबर के अभी बायां तरफ था ऊपर, हम इसको दायां तरफ ला रहे हैं, बराबर की इधर ला रहे हैं, तो प्लस में हो जाएगा। तो हम यहाँ पे प्लस लिखेंगे, फिर इसको लिख लेते हैं। तो अतः x बराबर कितना हो जाएगा, बस दोनों को हम जोड़ देंगे। ठीक है, एक लाख बासठ हजार चार सौ बत्तीस प्लस चार लाख बावन हजार तीन सौ सत्ताईस। तो पहले देखिए दायां हाथ दायां तरफ से हम जोड़ते हैं, तो सात दो नौ, तीन दो पाँच, चार तीन सात, दो और दो, देखिए चौथा अंक चौथा अंक दो दो चार छः पाँच ग्यारह, हाथ में रहा एक, चार एक पाँच एक छः, यानी कितना आ गया देखिए छह लाख चौदह हजार सात सौ उनसठ। तो हम लिखेंगे अतः बड़ी, देखिए बड़ी संख्या को हम x माने थे तो x बराबर आ गया है, तो अब हम लिख देंगे यहाँ पे बड़ी संख्या बराबर कितना हो गया छह लाख चौदह हजार सात सौ उनसठ। तो इस तरह हम क्वेश्चन नंबर दो भी हल कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर तीसरा, दो संख्याओं का अंतर आठ लाख सैंतालीस हजार छह सौ बीस है, यदि बड़ी संख्या पैंतालीस लाख अठहत्तर हजार दो सौ बासठ हो तो छोटी संख्या ज्ञात करें। तो क्वेश्चन नंबर तीन में हम लिखेंगे माना कि छोटी संख्या बराबर x, क्योंकि छोटी संख्या हमसे पूछ रहा है तो इसीलिए छोटी संख्या को हम x मान लेंगे। तो हम लिखेंगे, अब देखिए प्रश्न के अनुसार क्या कह रहा है हमसे, तो लिखेंगे प्रश्न से। अब देखिए प्रश्न हम पढ़ते हैं, दो संख्याओं का अंतर, तो अंतर है तो हम इधर लिख लेते हैं, अंतर मतलब घटाव, कितना है आठ लाख सैंतालीस हजार छह सौ बीस है, तो हम बराबर दे देंगे क्योंकि अंतर है इतना, घटाव घटा करके इतना आया है। तो बड़ी संख्या कितना है, तो देखिए हम बड़ी संख्या को यहाँ पे लिख लेते हैं पैंतालीस लाख अठहत्तर हजार दो सौ बासठ। बड़ी संख्या कितना है पैंतालीस लाख अठहत्तर हजार दो सौ बासठ। ठीक है, बड़ी संख्या दिया हुआ है, छोटी संख्या पूछ रहा है तो इसीलिए हम x मान है, तो माइनस छोटी संख्या यानी x बराबर इतना। तो देखिए अंतर मतलब होता है घटा घटाव, तो अंतर इतना है, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या, बड़ी संख्या को पहले लिखेंगे क्योंकि छोटी संख्या घटता है, बड़ी संख्या में से घटाव में बड़े बड़ा जो संख्या रहता है वो पहले लिखाता है, उसके बाद छोटा संख्या। तो अंतर कितना दिया हुआ है इतना, और बड़ी संख्या दिया हुआ है, हमसे छोटी संख्या पूछ रहा है तो इतना माइनस एक्स कर देंगे क्योंकि छोटी संख्या को एक्स माने हैं। तो अब देखिए इसको हम कैसे हल करते हैं। तो अब यहाँ पे हम लिखेंगे देखिए यहाँ पे x माइनस में है तो बायां तरफ है x, तो इसको दायां तरफ कर देंगे तो प्लस में हो जाएगा x। तो अब अभी इसको हम लिखते हैं पहले। अब देखिए ये दायां तरफ है तो इसको अब हम बायां तरफ लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा क्योंकि ये प्लस में है। देखिए आगे कोई चिन्ह नहीं है तो ये प्लस में है, तो इसको हम दायां से बायां लाएंगे, दायां तरफ है बराबर के, अब इसको हम बराबर के बायां तरफ लाते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे आठ चार बराबर, अब देखिए x को जो है किधर है x, बायां तरफ है, बराबर के बायां हाथ तरफ है। देखिए इधर दायां हाथ होता है हम लोग का और इधर होता है बायां हाथ, ठीक है। तो बराबर की इधर हुआ दायां तरफ, बराबर की इधर हुआ बायां तरफ। तो माइनस एक्स जो है किधर है, बायां तरफ है, तो इसको हम दायां तरफ लाएंगे तो एक्स हो जाएगा सिर्फ प्लस में, क्योंकि इधर माइनस है तो इधर आके बायां से दायां आके प्लस में हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना आ गया देखिए, इससे इसको घटा देंगे तो छोटी संख्या आ जाएगा, ठीक है। ये जो बड़ी संख्या दिया हुआ है उससे जो अंतर है उसको घटा देंगे तो छोटी संख्या आ जाएगा। तो हम लिखेंगे अतः x बराबर कितना हो जाएगा, तो देखिए इसको हम घटाते हैं तो दो में से शून्य गया, देखिए दो में से शून्य गया कितना हो जाएगा दो। देखिए हम बिंदु दे रहे हैं ताकि पता चले हम इससे इसको घटा रहे हैं, ठीक है। आप ये बिंदु नहीं दीजिएगा क्योंकि हम बस समझाने के लिए। दो में से शून्य गया दो, आप इसको रफ में भी आप घटा सकते हैं। छः में से देखिए दो गया तो छः से अब दो को घटा रहे हैं कितना होगा चार। अब यहाँ पे दो है तो दो में से छः गया यानी बारह में से छः गया छः। अब इससे पैंचा लिया था तो ये सात हो गया, ठीक है। तो सात में से सात गया कितना हो जाएगा शून्य। अब ये सात है यहाँ पे चार है तो सात में से चार गया तीन। अब यहाँ पे पांच है यानी पंद्रह, पंद्रह में से आठ गया तो सात, इधर हो गया तीन, पैंचा दिया है बराबर एक्स, यानी एक्स बराबर कितना आ गया देखिए तीन लाख तिहत्तर हजार, तो कितना आ गया तीन, देखिए सैंतीस लाख तीस हजार छह सौ बयालीस, यानी एक्स बराबर कितना आ गया। तो एक्स को हम छोटी संख्या माने थे तो हम लिखेंगे अतः यानी आंसर आ गया है। देखिए छोटी संख्या हमसे पूछ रहा था तो छोटी संख्या कितना आ गया सैंतीस लाख तीस हजार छह सौ बयालीस, यानी इसका आंसर हो जाएगा इतना। तो देखिए बड़ी संख्या दिया हुआ था, छोटी संख्या निकल गया, यानी इससे इसको हम घटाएंगे तो इतना आ जाएगा, अंतर इतना है, यानी बड़ी संख्या से में से छोटी संख्या का अंतर यानी घटाव इतना आएगा। देखिए घटाने के बाद तो ये हमारा आंसर हो जाएगा एक्स के बदले जो आया है छोटी संख्या। तो इस तरह हम इसको हल कर लेंगे।